26. दसमी दिन के युद्ध में भीश्म पितामाहा के बताये अनुसार अपने रत में शिखंडी को आगे करके अर्जुन पीछे हो लिए शिखंडी को देखते ही भीश्म पितामाहा ने कहा शिखंडी मैं तुझे इस्तरी समझ कर तुससे युद्ध नहीं करूँगा इसके उत्तर में शिखंडी बोला हे भीश्म तुम्हें आणी के लिए मैंने दो बार जन्म लेकर तपस्या की है आज मेरे प्रतिशोत का उचित अफसर आ गया है आज मेरे हातों से तुझे कोई नहीं बचा सकता शिखंडी ने भीश्म पर बाणों की बोचार कर दी किन्तु भीश्म पितामहां पर उसके बाणों का कुछ भी परभाव नहीं पड़ रहा था शिखंडी के तीर भीश्म के कवच से टकरा कर गिर जाते थे, उसको भेद नहीं पाते थे, इसलिए भीश्म अपनी प्रतिग्या के चलते, उसके तीरों को ना तो काटते और ना ही शिखंडी पर वार करते थे जब शिखंडी भीश्म पिता माहा पर बाण चलते चलते थकनी लगा, तो शिरी कृष्णी ने अर्जुन से कहा, हे पार्थ, भीश्म इस शिखंडी के बाणों से कभी भी नहीं मर सकते, तुम अपना बाण चलाओ, क्योंकि उनका वद तुमारे ही बाणों से हो सकता है शिरी कृष्णी के इस परकार कहनी बर अर्जुन ने भीश्म पिता माहा पर बाणों की वर्षा करनी आरंब कर दे अर्जुन और शिखंडी के बाणों का रंग एक था इसलिए शिखंडी के बाण भीश्म के कवस से टक्रा कर नीचे गिर रहे थे और अर्जुन के बाण से भीश्म व्याकुल हो रहे थे संध्याकाल तक वे अर्जुन के बाणों को सहते रहे और अंत में धराशाई होकर भूमी पर पीठ के बल गिर पड़े पीठ में लगे बाणों ने भीश्म पिता माहा के लिए शर्षयया अर्थार्थ तीरों के बिस्तर का निर्मान कर दिया भीश्म के इस प्रकार धराशाई होते ही उस दिन की युद्ध की समाप्ति की घोशना कर दी गई और दोनों पक्षों के लोगों ने उने घेर लिया उन सभी के आने पर भीश्म ने उन्हें संभोधित करते हुए कहा हे महारतियो इस समय आप सभी को अपने समक्ष देख कर मुझे बड़ी प्रसन्नता हो रही है मेरी मिर्तियू का अफसर आ चुका है किन्तु अभी सूरेदेव के दक्षिनायन में होनी के कारण मैं मिर्तियू का वरण नहीं करूंगा जब सूरेदेव उत्तरायन में आएंगे तब ही मैं मिर्तियू को अपने पास आने की स्विकृति दूंगा इस समय इस शर्षयया से मेरा मस्तक पीछे लटक रहा है अतहे आप लोग मेरे लिए तक्षिय का प्रबंद करो भीश्म पितामाहा की बात सुनकर दृर्योधन ने ततकाल एक उत्तम तकिया मंगवाद लिया उस तकिया को देखकर भीश्म पितामाहा ने हसते हुए कहा दृर्योधन क्या तुम्हारा लाया तकिया इस वीर शयया के यूग्य है यह सुनकर अर्जुन ने तुरंत तीन बाण चलाए और उन बाणों की नौक पर पितामाहा का सिर रख दिया इस परकार उनके लिए उपित तकिया बना दिया उस तकिया से संतुस्ट होने के बाद भीश्म ने पीने के लिए जल का आगरह किया इस पर दुर्योधर ने अपने अनुचर को सुन पात्र में जल लाने का आदेश दिया किन्तु ततकाल ही अर्जुन ने फिर भीश्म पितामाहा के पास की भूमी पर एक बाण चला दिया जिस से पृत्वी से अमरत के सरदरश शीतल जल की धारा फूट पड़ी उस जल से अर्जुन ने पितामाहा की प्यास शांत की इसकी उपरांत भीश्म ने कहा अप मैं इसी शर्शया पर रहकर इस युद्ध का अवलोगन करते रहोंगा आप सब लोग अपने शिविर में चले जाएए उनके बार बार अनुरोद करने पर वे सभी अपने शिविरों में लाट गए जब कर्ण को यह पता चला की पितामाहा भीश्म खायल होकर रण शेतर में पड़े हैं तो वेह उनके पास कया प्रणाम करके जब कर्ण उठा तो पितामाहा को उसके मुख पर भाय की चाया से दिखाई दी यह देखकर भीश्म का दिल भराया शरीर पे लगे हुए बाणों को होनी वाले कस्ट को दबा कर बोले बेटा तुम रादा के पुत्र नहीं कुंती के पुत्र हो सूर्य पुत्र हो मैंने तुमसे कभी द्वेश नहीं किया अकारण ही तुमने पांड़ों से वेर रखा इसी कारण तुम्हारे प्रती मेरा मन मलीन हुआ तुम्हारी दानवीरता और शूरता से मैं भली भाती परीचित हूँ, इसमें कोई संदेह नहीं कि शूरता में तुम कृष्ण और अर्जुन की बराबरी कर सकते हो, तुम पांडवों में जियस्ठ हो, इस कारण तुम्हारा करतव्य है कि तुम उनसे मित्रता कर लो, मेरी यह ही इच्छा है कि युद्ध में मेरे सैना पतित्व के साथ ही पांडवों के प्रती तो महारे वेर भाव का भी आज ही अंत हो जाए। यह सुनकर करण बड़ी नम्रता के साथ बोला, पिता महा, मैं जानता हूँ कि मैं कुंती का पुत्र हूँ, लेकिन यह बात मुझसे नही की अनुमती दें कि मैं दुर्योधन की तरफ से लड़ू, मैंने जो कुछ किया या कहा है, उसमें जितनी दोश हूँ, उसके लिए मुझे शमा करें। करण का कथन भीश्म बड़े दिहान से सुनते रहे, उसके बाद बोले, जो तुम्हारी इच्छा हो, वही करो। भीश् महा से आशिश पा कर, करण बहुत प्रसन हुआ। करण को देखते ही दुर्योधन आनंद के मारे फूल उठा, भीश्म के विचोव का जो दुख उसके लिए असहनिये सा परतित हो रहा था, अब करण के आजाने पर किसी तरह उसे भूल जाना उसके लिए संभव मालुम होन दस्वे दिन के युदि के पश्चात, दुर्योधन और करण इस बारे में सोच विचार करने लगे कि अब सैनापती किसे बनाया जाए। द्रिस्ट दुम्न, अभिमन्यों, दुरुपत, काशी राज, आदी सुविख्यात वीरों के विरुद, दुर्णाचार अकेली ही भिड जाते थे और एक-एक को खदेर देते थे। सलहा करके एक यूजना बनाई। उसके अनुसार दुर्योधन आचारे के पास जाकर बोला, आचारे किसी भी उपाय से आप यूदिस्टर को जीवित ही पकड़ कर हमारी हवाले कर सके तो बड़ा ही उत्तम हो। दुर्योधन का उदेशय तो कुछ और ही था। दुर्योधन को यहे भी पता चल गया था कि यूदिस्टर का वद करने से कोई लाब नहीं हो सकता। इसके विपरीत यदि यूदिस्टर को जीवित पकड़ लिया जाए तो यूदि भी शीक्र ही बंध हो जाएगा और जीत भी कौर्वों की होगी। थोड़ा राजे यूदिस्टर को दे देने का बहाना करना होगा, सो वह कर देंगे और फिर बाद में जुवा खेल कर सहजी में उससे सारा राजे छीन भी लेंगे। इनी सब विचारों से प्रेरित होकर दुर्योधन ने दुरोणाचारे से यूदिस्टर को जीवित पकड़ लाने का अनुरोत किया था, लेकिन दुरोण को जब दुर्योधन के असली उदेश्य का पता चला, तो वह बहुत उदास हो गए। इससे उनके मन में दुर्योधन के प्रती तीवर ग्रणा उत्पन हो गई। मन ही मन यह सोच कर उन्होंने सदोश कर लिया कि यूदिस्टर के प्राण ना लेनी का कोई न कोई बहाना तो मिल ही गया। पांड़क तो दुरोणाचारे की अधुत्य, शूर्ता और शस्त्र विद्या के अनुपम ज्यान से भल को यही चिन्ता रहने लगी कि किसी भी तरह यूदिस्टर की रक्षा का पूरा-पूरा प्रबंद किया जाए। दुरोण ने अपने सार्थी को आग्या दी कि रत को उस और ले चलू जिधर यूदिस्टर युद्ध कर रहे हो। यूदिस्टर समले इससे पहले ही से सारा कुरुशेत्र गूंज उठा। इतने ही में एका एक नजानि कहां से अर्जुन उधर आ पहुचा। और अर्जुन के गांडीव से बाणों की ऐसी अविरल बोचार छूट रही थी कि कोई देखी नहीं पाता था कि कब बाण धनुष पर चड़ते और कब छूटते कुरुशेत्र का आकाश बाणों से भर गया। इस कारण सारे मैदान में अंधगार सा छा गया। अर्जुन के हमले के कारण द्रोणाचारे को पीछे हटना पड़ा। युदिस्टर को जीवित पकड़ने का उनका प्रयत्न विफल हो गया। और संध्या होते होते उस दिन क का युद्ध भी बंद हो गया। कौरव सैना में भय चा गया। पांडव सैना के वीर शान से अपने अपने शिवर को लोट चले। सैन्ने समूह के पीछे पीछे चलते हुए कृष्ण और अर्जुन अपने शिवर में जा पहुंचे। इस प्रकार ग्यार्वे दिन का यु युदिस्टर को जीवित पकड़नी की चेस्टा के वफल हो जाने पर अंत में यही निश्य किया गया कि अर्जुन को युद्ध के लिए ललकारा जाए और लड़ते लड़ते उसे युदिस्टर से दूर हटा कर ले जाया जाए। युद्ध का बारवाह दिन था बहुत ही भयानक लड़ाई हो रही थी। आचारे द्रोन ने युदिस्टर को जीवित पकड़ने की कई बार चेस्टा के पर असफल रहे। भगदत्त के हाथी ने भीमसेन को मार दिया। यह शोर सुनकर युदिस्टर ने भी विश्वास कर लिया कि भीमसेन सचमुछी मारा गया यह सोचकर उन्होंने अपनी वीरों को आग्या दे कि वे भगदत्त पर हमला करे। एधर युदिस्टर द्वारा भेजी गई सैना आप पहुँची थी और वृद्ध भगदत्त को चारों तरफ से पांड़ा वीरों ने घेर लिया था। उधर दूर अर्जुन संशप्तको से लड़ रहा था। अर्जुन के पहुचते ही पांड़ों की सैना में नया उत्साहा आ गया। हाथी पर सवार भगदत्त ने अर्जुन और श्री कृष्ण दोनों पर ही बान बरसाने शुरू कर दिये। भगदत्त ने एक तौमर अर्जुन पर चलाया। तौमर अर्जु अर्जुन के मुकट पर जा लगा। इससे अर्जुन को बड़ा क्रोध आया। उसने अपना मुकट समहाल कर रख लिया और बोला भगदत्त अब इस संसार को अंतिम बार अच्छी तरह से देख लो। यह कहते कहते अर्जुन ने अपना गांडीव तान लिया। अर्जुन के तीज बाणों से भगदत्त की आँखों की उपर बनीवी रेशम की पट्टी कट गई। जो उसकी आँखों की उपर लटक आने वाली चमडी को उपर उठाए रखती थी। इससे भगदत्त की आँखे बंध हो गई। उसे कुछ भी सूजना बंध हो गया। और वह अंध धेरे में मानों विलीन सा हो गया। थोड़ी ही देर बाद एक और पैने बार ने उसकी छाती भेद डाली। भगदत्त को गरते हुए देखकर कौरवों की सैना मारे भाय के तितर-बितर होने लगे। किन्तु शकुनी के दो भाई व्रिशक और अचक तब भी विचलित ना ह हुए और जम कल लड़ते रहे। उन दोनों वीरों ने अरजुन पर आगे और पीछी से बाणों की वर्षा करके खुब परिशान किया। अरजुन ने थोड़ी देर बाद उन दोनों की रथों को तहस नहस कर दिया। और उनकी सैनाओं पर भी भयानक बाण वर्षा के सिही शिश्यू के समान वी दोनों भाई अरजुन के बाणों से घायर होकर गिर पड़े और मृत्यू को प्राप्त होए। अपने अनुपम वीर भाईयों के मारे जाने पर शकुनी के क्रोत और शोब की सीमाना रही। उसने युद्ध शुरू कर दिया और उन सब उपायों से का उनी ऐसा आहुत हुआ कि उसे युद्ध शेतर से हट जाना पड़ा। इसके बाद तो पांडवों की सेना द्रोनाचारे की सेना पर तूट पड़ी। असंखे वीर न रहे। खून की नदिया बहने लगी। थोड़ी देर बाद सूरे अस्त हुआ अपनी सेना का यह हाल दे सुनना चाहते हैं तो प्लीज मुझे कमेंट जरूर कीजिये और मेरे वीडियो को लाइक कीजिये शेय कीजिये और सब्सक्राइब कीजिये थैंक यू